मेरे तीन बार के आईएएस के इंटरव्यू का अनुभव ये कहता है कि जो न्यू एस्पिरेंट है, जो बिगनर्स हैं, जो अभी कॉलेज लाइफ में, मेरे हिसाब से उनको ये पता होना चाहिए कि personality development किस प्रकार कर सकते हैं। आजकल एक चीज़ हो गई यार कि इंटरव्यू का बड़ा महत्व हो गया। यहाँ पे एक व्यक्ति को 110 मार्क्स मिलते हैं, जबकि एक जो व्यक्ति होता है उसको 210 मार्क्स मिलते हैं। तो 100 नंबर का डिफरेंस आपको मतलब बाहर भी कर सकता है, आपको टॉप रैंक भी दिला सकता है। सभी को नमस्कार दोस्तों, आज के लेसन में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त Dharmendra jakhar और आज का वीडियो बहुत ही यूनिक होने वाला है, क्योंकि ऐसा वीडियो मैंने यूट्यूब पे नहीं देखा है। जब हम बात करते हैं upsc में और आईएएस बनने के लिए personality development की, तो हमें तब पता चलता है जब हमारे Mains क्वालिफाई होता है, तब हम सोचते हैं कि आईएएस का इंटरव्यू की हमें तैयारी करनी चाहिए। लेकिन मेरे तीन बार के आईएएस के इंटरव्यू का अनुभव ये कहता है कि जो न्यू एस्पिरेंट है, जो बिगनर्स हैं, जो अभी कॉलेज लाइफ में, मेरे हिसाब से उनको ये पता होना चाहिए कि personality development किस प्रकार कर सकते हैं, किस प्रकार आईएएस बनने के लिए जो एक पर्सनैलिटी चाहिए होती है, एक एटीट्यूड आपको चाहिए होता है, उसमें आप सुधार कर सकते हो। क्योंकि जब जब मैं इंटरव्यू देता हूँ तो इंटरव्यू में मेरे एवरेज मार्क्स आते हैं, तो मैं हमेशा महसूस करता हूँ कि काश मेरी भी जो पर्सनैलिटी है बहुत अच्छी हो। और एक जो व्यक्तित्व होता है सिविल सेवाओं के अनुकूल, वैसा व्यक्तित्व में कहीं ना कहीं थोड़ी कमी रहती है, उसकी वजह से इंटरव्यू में मार्क्स कम आते हैं। तो आज का वीडियो मैंने आपके ही कमेंट से उठाया है कि आपने लगातार ये कमेंट किया कि सर हमें personality development के बारे में पहले बताएं, ताकि हम कॉलेज की लाइफ में ऐसा क्या सुधार करें। या बहुत सारे एस्पिरेंट अभी जैसे स्कूल लाइफ में भी हैं, बहुत सारे अपने यूट्यूब चैनल पर कमेंट करते हैं, INSTAGRAM पर मैसेज करते हैं कि सर हम आईएएस की तैयारी कैसे करें। तो जो अभी जैसे स्कूल लाइफ में है तो मैं उनको बोलूँगा अभी आपको स्कूल अपनी लाइफ जो है एंजॉय करनी है, अभी इन चीज़ों को लेकर ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है। लेकिन जहाँ बात आती है personality development की, तो ये स्कूली लाइफ से ही आप शुरू कर सकते हो। जैसे आप में से बहुत सारे एस्पिरेंट ऐसे होंगे जो स्कूली लाइफ में प्रतियोगिताओं में भाग लेते हैं, जैसे खेल कूद प्रतियोगिताएं हो गई, जैसे डिबेट सोसाइटी हो गई, और इसके अलावा जैसे हम डांस ग्रुप हो गया आपका, थिएटर सोसाइटी हो गई। ये चीज़ें ऐसी है जो आपकी ओवरऑल जो पर्सनालिटी होती है उसको आगे बढ़ाती है, डेवलपमेंट करती है, और ये निश्चित रूप से आपकी आने वाली लाइफ में upsc की जर्नी में ये चीज़ें काम आने वाली है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, जैसे आप में से बहुत सारे अभी कॉलेज में, तो जो आपका फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर है, मैं ये मानता हूँ कि आपको अपनी personality development पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए बजाय इसके कि किताबें पढ़ने के बजाय। क्योंकि एक चीज़ है कि जैसे आजकल ये होता है कि 18-19 साल का जो एस्पिरेंट होता है, आ, कोई भी जो लड़का लड़की है, वो 18-19 साल में ग्रेजुएट हो जाता है, तो उनके पास टाइम होता है कि 21 साल को, 21 साल के जैसे उसके पास अभी 2 साल बचते हैं, तब मेरे हिसाब से उनको 2 साल अपना फोकस करना चाहिए स्टडी पे, और जैसे 21 साल हो-, होता है आप अपनी एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो इस वीडियो का मकसद क्या है, मैं चाहता हूँ कि आप अपनी जो पर्सनैलिटी है उसको साथ लेके चलें, और कॉलेज की लाइफ में जैसे अभी मेरे साथ बहुत सारे जो न्यू एस्पिरेंट है जो मेरे आसपास के हैं, जैसे डीयू में पढ़ते हैं, जेएनयू में पढ़ते हैं, जब मेरे से बात करते हैं तो मैं उनकी इन चीज़ों को देखता हूँ कि यार उन कॉलेजों में कार्यक्रम ऐसा होता है कि आपकी एजुकेशन के साथ साथ आपको दस अन्य प्रोग्राम भी करने होते हैं। आपको एनजीओ के साथ जोड़ा जाता है, आप थिएटर सोसाइटी ज्वाइन करते हो, आप सिंगिंग सोसाइटी ज्वाइन करते हो, मतलब ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपके ओवरऑल जो personality development होती है उसमें बहुत ज़्यादा काम आती है। और मैं ये मानता हूँ कि यार जैसे मेरी स्कूल या मेरी जो कॉलेज एजुकेशन है उसमें ये सब चीज़ें नहीं थी, इसलिए मुझे कहीं ना कहीं इसका नुकसान उठाना पड़ा और इंटरव्यू में फिर मार्क्स कमाए। बार बार इंटरव्यू तक जाने जाते हैं तो एक चीज़ तो है कि यार हमारे में काबिलियत है, लेकिन हमारी छोटी सी गलतियाँ या हम कह सकते हैं हमारी छोटी सी कमियाँ हमें उस जो UPSC की फाइनल लिस्ट होती है उससे बाहर कर देती है। इसलिए ये वीडियो मतलब मैं मानता हूँ कि बहुत ही बेहतरीन वीडियो होने वाला है और आप सभी के काम आने वाला है। तो सबसे पहले हम एक चीज़ों चीज़ों की जो बात करने वाले हैं उसमें पहला हमारा पॉइंट है UPSC का syllabus. जब भी UPSC का नोटिफिकेशन आता है, जैसे अभी 2022 की एग्जाम का नोटिफिकेशन फरवरी में आने वाला है, तो आप सभी क्या करोगे, उस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करोगे, उसमें से आप हिंदी English में आप क्या करोगे, अपना syllabus डाउनलोड करोगे। syllabus वैसे मैंने भी बताया, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरा syllabus की आपको ब्लॉग मिल जाएगा और इंटरव्यू का syllabus भी आपको मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन आप बॉक्स चेक करना, उसमें अच्छी चीज़ें आपको मिलती है। आप, आप उसमें आप INSTAGRAM जो मेरी आईडी है उसका लिंक मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल से आप मेरे से जुड़ सकते हो, बहुत सारी चीज़ें काम की। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन को आप चेक कर लेना एक बार, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप साइड में देखना UPSC का syllabus. हम UPSC के syllabus की बात करने वाले हैं कि इंटरव्यू का भी एक syllabus होता है, बहुत सारे एस्पिरेंट को नहीं पता होता है। मैं मुझे भी नहीं पता था जब तक इंटरव्यू फेस नहीं किया था, तब जाके पता चलता है Mains के एग्जाम के बाद में कि इंटरव्यू का एक syllabus होता है। UPSC आपसे क्या डिमांड करती है, UPSC कैसे कैंडिडेट को आईएएस बनाने वाली है, तो इस syllabus में एक अच्छा खासा लिखा हुआ है, अच्छे से मेंशन किया हुआ है। तो आप जरूर साइड में देखना, मैं यहाँ पे थोड़ा सा देखता हूँ आपके लिए और उसके हिसाब से हम कोशिश करते हैं पॉइंट वाइज पॉइंट आगे बढ़ते हैं कि आपको किन चीज़ों में सुधार करना है आईएएस बनने के लिए, और एक एक पॉइंट पर हम बात करेंगे कि आप कहाँ सुधार कर सकते हो। क्योंकि मैं खुद अभी इन चीज़ों पे काम कर रहा हूँ कि जैसे अभी नेक्स्ट एग्जाम देने वाला हूँ, तो चलो प्री और Mains, जैसे मेरा अनुभव कहता है कि यार एग्जाम निकल आती है आराम से, जो हम प्रयास करते हैं एग्जाम को हम पास कर लेते हैं, लेकिन जब इंटरव्यू में जाते हैं उसमें मार्क्स कम आते हैं तो कहीं ना कहीं हमारी कमियाँ होती है। UPSC की कोई कमी नहीं होती है, UPSC को हम ब्लेम कभी नहीं कर सकते हैं, और ना कभी इन चीज़ों में आप पढ़ना कि यार UPSC ये करता है वो करता है, किसी के साथ भेदभाव करता है, मीडियम को लेकर करता है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सब भ्रांतियाँ हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे तीन पॉइंट इनमें मेंशन है कि एक तो एक पॉइंट लिखा हुआ है कि यार जो उम्मीदवार है, जो भी कैंडिडेट है, उनका इंटरव्यू एक बोर्ड के द्वारा लिया जाता है। जैसे इसमें मैं अपना अनुभव भी साथ में बताऊंगा कि जैसे UPSC में आप जब इंटरव्यू देने जाते हो, धौलपुर हाउस आपने तस्वीर देखी होगी, उसमें तो पांच सदस्यों का एक बोर्ड होता है, उसमें जो सदस्य आते हैं बहुत ही मतलब अनुभवी व्यक्ति होते हैं अपने फील्ड के और ऑनरेबल पर्सन होते हैं, उनको जीवन का काफ़ी अनुभव होता है, विशेषकर सिविल सेवाओं को लेकर। तो वो आप में ये देखना चाहते हैं कि वाकई आप सिविल सेवाओं के अनुकूल हो कि नहीं। आजकल एक चीज़ हो गई यार कि इंटरव्यू का बड़ा महत्व हो गया। पहले ये होता था कि जैसे दो सब्जेक्ट होते थे, Mains में बहुत ज़्यादा मार्क्स आते थे, लेकिन जैसे पैटर्न चेंज हो गया तो इंटरव्यू का महत्व बढ़ गया है। यहाँ पे एक व्यक्ति को 110 मार्क्स मिलते हैं, जबकि एक जो व्यक्ति होता है उसको 210 मार्क्स मिलते हैं। तो 100 नंबर का डिफरेंस आपको मतलब बाहर भी कर सकता है, आपको टॉप रैंक भी दिला सकता है। तो इंटरव्यू का महत्व बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए मैं तो ये मानता हूँ कि यार आप इस चीज़ को लेके चलो कि personality development हमें करनी है, साथ साथ करनी है और हमेशा प्री Mains इंटरव्यू आपका जो होता है इंटीग्रेटेड रूप से हमें पढ़ना होता है। तो पहली बात ये हो गई कि पाँच सदस्यों का बोर्ड होता है, बहुत ही मज़ा आता है जब हम जाते हैं वहाँ पे इंटरव्यू देने, सामने आप चेयर पे बैठते हो, पाँच लोग आपसे बात करते हैं और बहुत मज़ा आता है। रियल में जो मैं फील करता हूँ कि ये एक इंजॉय वाला प्रोसेस होता है। तो ठीक है, पहली बात ये हो गई। दूसरी बात इसमें साफ साफ लिखी है, दो तीन बातें मैं यहाँ पे मोटे तौर पे बता रहा हूँ, बाद में एक एक पॉइंट को हम लेंगे। कि एक बात इसमें साफ लिखी गई है कि यार आपके जो नॉलेज का परीक्षण है ना, हमने आप Prelims और Mains के एग्जाम में ले लिया है, इसलिए यहाँ पर जो क्वेश्चन का मोड है वो ऐसा नहीं है कि हम आपसे फैक्चुअल चीज़ें पूछने वाले हैं या आपकी नॉलेज का हम परीक्षण करने वाले हैं, ऐसा नहीं करने वाले। हम केवल ये जानने वाले हैं कि सामने जो व्यक्ति है वो सिविल सेवाओं के अनुकूल है कि नहीं, उसमें ऐसे मतलब क्वालिटी है कि नहीं, वो क्वालिटी चेक करना चाहते हैं। तो ये साफ साफ इस सिलेबस में मेंशन है। अब हम आते हैं एक एक पॉइंट पे, जो एक एक पॉइंट है उस पर मैं अपना अनुभव बताऊंगा कि कि इनको कैसे हम सुधार सकते हैं, कैसे हमारे जो पर्सनैलिटी होती है उसमें इसको इनको ला सकते हैं। ठीक है, तो एक एक पॉइंट लेके चलते हैं, यहाँ पे आप साइड में देखना। ठीक है, जो आपके जो क्वेश्चन पूछने वाले हैं, सबसे पहला पॉइंट इसमें लिखा हुआ है कि यार आपका बायोडाटा उनके सामने होता है कि जैसे आपने आप Mains के एग्जाम दोगे और इंटरव्यू देने वाले हो, तब आपको एक डेप फॉर्म भराते हैं। आजकल डेप वन और डेप टू दो फॉर्म भराए जाते हैं, उसमें आपकी सारी डिटेल होती है कि आप कहाँ के रहने वाले हो, आपने कहाँ किस कॉलेज से पढ़ाई की है, आपने बीए किया है, बीएससी किया है या बीटेक या आईआईटी से आप पढ़े हो या एमबीबीएस आपने किया, सब चीज़ें उनके पास होती है। तो इंटरव्यू में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन कहाँ से आने वाले हैं, जो भी आपने एक आपने करियर के दौरान जो चीज़ें की है, या आप आपने साथ में आपकी कुछ हॉबीज़ भी हो सकती है, आपने कहीं जॉब भी किया है, तो सारा बायोडाटा उन लोगों के पास होता है और वो आपसे इन्हीं पर काफ़ी क्वेश्चन पूछने वाले हैं। जैसे मैं अपना अनुभव बताऊं कि जैसे मैंने बीए किया है तो बीए में मेरे सब्जेक्ट थे पॉलिटिकल साइंस, ज्योग्राफी और English लिटरेचर। तो मुझे तीनों सब्जेक्ट के बारे में अच्छे क्वेश्चन पूछे गए थे। इवन English लिटरेचर जैसे मुझे पढ़े हुए बहुत दिन हो गए, लेकिन आप बच नहीं सकते क्योंकि आपने ग्रेजुएशन में इन चीज़ों को पढ़ा है, तो वो ये ये जानना चाहते हैं कि आप थ्रू आउट अपनी स्टडी में हमेशा एक सिंसियर और डेडिकेट व्यक्ति रहे हो और आपने वहाँ से क्या लर्निंग किया है, का, क्या आउटकम वहाँ से आपने निकाला है। तो आप जैसे अभी कॉलेज लाइफ में हो तो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि जो तो जो भी आपने कॉलेज में पढ़ा है वो मतलब सही से पढ़ा होना चाहिए। आप उसको ऐसे जोड़ के पढ़ो कि यार आ, वो आपके भी काम आए और कैसे ह्यूमन डेवलपमेंट में काम आए, चीज़ों को मतलब अच्छे से आप तार्किक रूप से पढ़ सकते हो, विश्लेषण करके पढ़ सकते हो। तो पहला पॉइंट आप समझ गए होंगे कि एक जो बायोडाटा होता है, जो भी आपने करियर में चीज़ें की हैं उन पर काफ़ी क्वेश्चन आने वाले हैं, तो उनको आप सही से लेके चल सकते हो। दूसरा यहाँ पे जो क्वेश्चन है जो सबसे ज़्यादा उठ सकते हैं वो होते हैं सामान्य रुचि के विषय। सामान्य रुचि का मतलब होता है कि जैसे एक तो आपका इंटरेस्ट क्या है, जैसे इसमें एक चीज़ हम रख सकते हैं कि आपकी हॉबीज़ क्या है या आपका इंटरेस्ट एरिया क्या है। जैसे आपकी हॉबीज़ कुछ भी हो सकती है, बुक रीडिंग हो सकती है, नॉवल रीडिंग हो सकता है या खेलना कूदना हो सकता है। इसके अलावा आपके आसपास की चीज़ें भी वो पूछ सकते हैं। जनरल इंटरेस्ट मतलब जो सामान्य चीज़ें आम बोलचाल में हम एक दूसरे से कभी पूछते हैं, ठीक है, वो बातें इसमें आ जाती है, बहुत सारी चीज़ें आती है इसमें, ठीक है।
तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें है कि यार वो एक चीज़ देखना चाहते हैं कि आप सिविल सेवाओं के लिए अनुकूल हो कि नहीं। मतलब इसमें यह होता है कि आपका एटीट्यूड कैसा है, आपका एप्टीट्यूड कैसा है, आपकी कौन सी अभिरुचियाँ हैं, इसके अलावा आप में इमोशनल इंटेलिजेंस कितना है। मतलब बहुत सारी क्वालिटी जैसे आती है ना कि आप में नैतिकता है कि नहीं, नैतिक मूल्यों का विकास आप में कैसा है, वो कोई भी ऐसा क्वेश्चन आपके सामने रखेंगे, कोई भी ऐसी सिचुएशन आपके सामने क्रिएट करेंगे, उससे आपको जानने की कोशिश करेंगे कि आप में ये क्वालिटीज है कि नहीं। जैसे सिविल सेवा की और भी होता है, डेडिकेशन होता है, ईमानदारी होती है, बहुत सारे ऐसे मूल्य होते हैं जो वो आपका इंटरव्यू के दौरान चेक करेंगे, ठीक है। और इसमें एक चीज़ और भी आती है कि जैसे आपकी सिविल सेवा में ये भी एक अच्छा मूल्य होता है कि आप में निडरता है कि नहीं, आप में साहस की भावना है कि नहीं, आप कैसे डटकर समस्याओं के सामने मुकाबला करते हो, ये बहुत बड़ा पॉइंट होता है। बहुत सारे आप में से एस्पिरेंट होंगे जो पाँच लोगों के सामने बोलने से घबराते हैं या भीड़ को फेस नहीं कर सकते या स्टेज फेस नहीं कर सकते, थोड़ी सी समस्या आ सकती है, इसलिए पहले ही हमें काम कर लेना है। जब भी आप में से जो शर्मिला है, आप में ये जो इंट्रोवर्ट टाइप का है, थोड़ा सा नुकसान यहाँ पे हो सकता है। आपको हमेशा जो आपकी झिझक है उसको ख़त्म करना है। जब भी कहीं बोलने का मौका हो आगे बढ़ के उस मौके को लेना है, और आप में ये कमी है ना तो उसको सुधार करना है। आप उस समय इनको सुधार नहीं कर पाओगे जब आपका इंटरव्यू कॉल हो जाएगा। ये गलतियाँ मत करना जो मैंने की है कि मुझे पहले इन चीज़ों का कोई गाइड करने वाला नहीं था या मुझे इन चीज़ों को मालूम ही नहीं था कि इंटरव्यू में ऐसा कुछ होता है। लेकिन रियल में जब तीन इंटरव्यू वहाँ दिए हैं तो ये चीज़ें महसूस की कि यार काश मुझे भी कोई ऐसा गाइड करने वाला था होता कि यार आपको अपनी पर्सनैलिटी पे भी काम करना चाहिए। इसलिए ये जो समस्या मैंने फेस की है, मेरे साथ जो जुड़े हैं एस्पिरेंट, वो इन कमियों को दूर कर पाएँ और अपने पहले ही अटेम्प्ट में वो आईएएस बन पाएँ, ठीक है। ये बहुत ज़रूरी होता है। आगे ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि उम्मीदवार की मानसिक क्षमता, वो मेंटल कैलिबर आपका चेक करने वाले हैं, मानसिक क्षमता चेक करने वाले हैं। जैसे वो आपको कोई सिचुएशन का क्वेश्चन देंगे कि जैसे आपको ips बनाया जाता है, आपको आईएएस बनाया जाता है, कहीं आपके जिले का बनाया जाता है, तो आपको सिचुएशन देख के आपसे आपको जानने वाले हैं कि सिचुएशन मतलब अचानक आपसे कोई क्वेश्चन किया जाता है तो आप उसका कैसा उत्तर देते हो, कैसा आपका व्यवहार होता है। या हो सकता है आपको वो चुटकुला सुनाने के लिए बोल दे कि अच्छा आप एक चुटकुला सुनाइए। कई बार ये होता है कि हम घबराहट के मारे हमें वहाँ चुटकुला याद ही नहीं आता है। तो कहने का मतलब हमें शांत स्वभाव का बनना है, एकदम ये डरना नहीं है कि यार बहुत कुछ UPSC Interview में पता नहीं क्या होने वाला है, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। वो इतना तो सत्य है कि यार यदि आप इन चीज़ों में जो UPSC ने syllabus दिया है इन चीज़ों में हमारी क्वालिटी अच्छी नहीं है तो फिर मार्क्स भी अच्छे नहीं आने वाला है, इनके साथ हम समझौता नहीं कर सकते हैं। इसलिए ये हमें हमेशा पता होना चाहिए कि हमारा syllabus क्या है। हम प्री और मेंस का syllabus तो बहुत बार देखते हैं, लेकिन इंटरव्यू का syllabus कोई बताता भी नहीं है कि यार आपको ये करना है। कितने मतलब ऐसे वीडियो मैंने देखे हैं जिसमें मतलब personality development की बात होती है, लेकिन कभी ऐसे मूल्यों की बात नहीं होती कि हम कैसे उनको सुधारें। ये बहुत आपका अच्छा पॉइंट हो सकता है। आगे पॉइंट है कि वो केवल आप में केवल बौद्धिक गुण ही नहीं देखेंगे, वो आप में सामाजिक गुण भी देखने वाले हैं। जैसे एग्जाम्पल की बात करें कि जहाँ पे आप रहते हो कि वहाँ का सामाजिक स्ट्रक्चर कैसा है, वहाँ कौन सी सामाजिक समस्याएं हैं, कौन सी कुरीतियाँ हैं, या कौन सा गलत व्यवहार है जो सोसाइटी में अभी भी है, ठीक है। जैसे महिलाओं के खिलाफ ऐसे मुद्दे हो सकते हैं जो हिंसा के मुद्दे होते हैं ना, वो आपकी सोसाइटी में हो सकते हैं, तो उनसे उन टॉपिक पर आपसे चर्चा कर सकते हैं। क्योंकि अक्सर ये होता है कि जैसे आप इंटरव्यू देते हो तो वहाँ पर एक व्यक्ति ऐसा हो सकता है जो आपके आसपास से हो, या उन्होंने प्रशासन में ऐसा कार्य किया हो, या समा, सामाजिक कार्य किया हो, या जैसे एनजीओ से जुड़ा हो, वो ऐसे सवाल आपसे पूछ सकता है ना कि आपको अपने आसपास की चीज़ें पता नहीं होती तो फिर समस्या खड़ी हो सकती है।
तो ये जरूरी है कि आपका मतलब सामाजिक व्यवहार कैसा है, आपके लोगों के साथ व्यवहार कैसा है, कैसा आपका उठना बैठना है, ठीक है, ये चीज़ें भी मायने रखती है। इंटरव्यू भी मायने रखती है कि आपका ओवरऑल personality development कैसा हो, होना चाहिए, वो भी इसमें शामिल होता है, ठीक है। इसके अलावा मेंटल अलर्टनेस एक पॉइंट बहुत बढ़िया है कि मानसिक सतर्कता। कई बार ये होता है ना कि हम, हमारा फोकस नहीं रहता है तो सामने वाला हमसे क्या पूछ रहा है, या कई ऐसे लोगों में होता है कि जो लोग ज़्यादा बोलते हैं वो सामने वाले को नहीं सुनते हैं, तो वहाँ पे भी ऐसा हो सकता है कि सामने वाले आपसे काफ़ी क्वेश्चन कर रहे हैं और आपका ध्यान भटक जाए ना, तो इन चीज़ों को ध्यान रखना है कि आपको मेंटल अलर्टनेस रखना है, ठीक है, मानसिक सतर्कता रखनी है। इसमें आपको वो कुछ पूछें तो थोड़ा इसमें ये ध्यान रखना, कम्युनिकेशन स्किल का ये बड़ा पार्ट होता है कि सामने वाला आपको जब तक बोल रहा है तब तक उसको ध्यान से सुनो, ठीक है, और बाद में अपना उत्तर मतलब रखो। कई बार कई बार होता है कि हम उत्तर जानते हैं तो हम उतावलापन दिखाते हैं ना, जल्दीबाजी दिखाते हैं, तो ये थोड़ा सा गड़बड़ कर सकता है ना, इसको ध्यान रखना है। एक है कि यार आपकी आलोचना करता है, कोई भी आपकी आलोचना करता है तो हम क्या करते हैं, गुस्सा गुस्सा करने लगते हैं, या मतलब सामने वाले की हम प्रत्युत्तर देने की कोशिश करते हैं, ऐसा नहीं करना है। ये पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हमें आलोचनात्मक ग्रहण शक्ति जैसा गुण मतलब ग्रहण करना है। किसी भी परिस्थिति में घबराना नहीं है। जैसे मैं अपना एग्जाम्पल दूं, ये गुण मेरे में अच्छा है, मैं मानता हूँ ये गुण मेरे में अच्छा है कि जैसे कितने साल UPSC की तैयारी करते हो गए, अंतिम सफलता नहीं मिली तो बहुत लोग आलोचक बन जाते हैं, यार आप तो ये कर रहे हो, वो हो रहा है, दूसरी एग्जाम में दे लो, वो कर लो। तो मैं किसी की नहीं सुनता हूँ, मैं अपनी दिल की सुनता हूँ, और उनके वो गलत भी नहीं है, वो जैसी सोसाइटी से आते हैं, उन लोगों ने जो चीज़ें देखी तो उनके हिसाब से वो चीज़ें होती है ना, लेकिन अपने हिसाब से क्या होता है कि बस मन में विश्वास रखना है कि हमारा हो जाएगा, ठीक है, ये पॉइंट है। इसके अलावा जैसे आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये बहुत बढ़िया पॉइंट है कि स्पष्ट और तर्क संगत प्रतिपादन की शक्ति, क्लियर एंड लॉजिकल एक्सप्रेशन होता है या एक्सपोजर होता है ना, ठीक है, क्लियर एंड लॉजिकल। जैसे आपसे कोई क्वेश्चन पूछा गया, कोई आपसे डिबेट का ये क्वेश्चन बहुत आएंगे आपके, क्योंकि करंट अफेयर के बेस्ट क्वेश्चन आने वाले हैं, कुछ भी हो सकता है। जैसे अभी एक कोरोना चल रहा है तो कोरोना आपसे क्वेश्चन आ सकता है कि कैसे विश्व स्तर पर जीडीपी को नुकसान पहुंचा रहा है, या कोई भी मतलब इंटरनेशनल रिलेशन का क्वेश्चन आ सकता है, भारत चीन का या भारत पाकिस्तान का, अफगानिस्तान का इंटरनेशनल रिलेशन का कोई क्वेश्चन आ सकता है। तो वहाँ पे आपको कहानी नहीं बतानी है, आपको क्या करना है, सीधे से पॉइंट पॉइंट वाइज बता सकते हो। आपने टॉपर्स के देखे होंगे मॉक इंटरव्यू है ना, तो टॉपर्स क्या करते हैं कि सर यहाँ पे चार चीज़ें हो सकती हैं, वन टू थ्री फोर, ऐसे मतलब बताना है। इसमें आप अपनी बात रखने के लिए कुछ डाटा, कुछ एग्जाम्पल भी बता सकते हो। कहने का क्या मतलब है कि आप जो भी बोल रहे हो ना, उसमें आप अपनी चीज़ पे डटे रहना आपको, है ना, उसके पक्ष में आपको कुछ तर्क देने, और आपको ऐसा भी होता है कई बार डिबेट मोड में चला जाता है, तो आपको बिल्कुल शांत रहना है और बिल्कुल घबराना नहीं है इस चीज़ में, है ना। तो ये चीज़ रखनी है, ध्यान में रखनी है। इसके अलावा संतुलित निर्णय शक्ति, ये बहुत अच्छा पॉइंट है, क्योंकि इंटरव्यू में कई बार ये हो सकता है कि आप किसी जाति, धर्म या मतलब लिंग के प्रति बाइस्ड हो सकते हो ना, तो आपके लिए नुकसानदायक होगा। तो हमें क्या करना है, संतुलित निर्णय, मतलब एक तरह से आप कह सकते हो कि आपका जो भी निर्णय हो ऐसा हो कि जैसे हम संविधान की भावना के अनुसार हो, संवैधानिक मूल्य के अनुसार हो, कानून के अनुसार हो, लॉ लॉ एंड ऑर्डर के अनुसार हो, तो वो ज़्यादा बढ़िया रहता है, ठीक है, वैसा होना चाहिए। इसके अलावा और भी बहुत सारे क्वेश्चन आने वाले हैं, जैसे रुचि की विविधता और गहराई का मतलब है कि आप पढ़ाई के अलावा भी और क्या करते हो, आपका क्या इंटरेस्ट एरिया है। जैसे हमने हॉबीज़ की बात की तो आपकी एक हॉबीज़ होनी चाहिए यार, एक दो हॉबीज़ अभी नहीं है आपकी तो उसको डेवलप कर लो, आसान है डेवलप करना, कुछ भी हो सकता है। चाहे आपका ऐसी हॉबीज हो सकती है कि आप किसी एनजीओ के साथ काम करते हो, मज़ा आता है काम करके, उससे क्या होता है आप लोक सेवा भी कर रहे हो और प्लस आपकी ओवरऑल पर्सनैलिटी भी उसमें डेवलपमेंट होती है, कई चीज़ें आप वहाँ से सीखते हो, तो ये भी बढ़िया पॉइंट है। इसके अलावा आपकी हॉबीज ऐसी भी हो सकती है, पेंटिंग हो सकती है, गार्डनिंग हो सकती है, ऐसी हॉबी जो मतलब काम आए, आपके भी काम आए और कहीं ना कहीं आपके सामाजिक मानसिक जो भी मूल्य है उनको भी, उनका भी विकास करें और सिविल सेवा में भी आपके काम आए। एक पॉइंट अच्छा पॉइंट है यहाँ पे लीडरशिप क्वालिटी। लीडरशिप क्वालिटी का मतलब होता है कि जैसे आप अपने परिवार में भी भूमिका निभाते हो, कई बार ऐसा मामला आता है कि परिवार में आपको डिसीजन लेना होता है, आप पीछे हट जाते हो, ऐसा नहीं करना आपको। और इसमें एक चीज़ और, सामाजिक संगठन की योग्यता कि आप अपने समाज में किस प्रकार बदलाव कर रहे हो, ये बहुत बढ़िया पॉइंट है कि आप वास्तव में ऐसा पहले से कोई काम कर रहे हो, सामाजिक काम या किसी एनजीओ के साथ जुड़ के, तो आपके लिए इंटरव्यू में अच्छी बात है, ठीक है। और इसके अलावा आपकी वो चेक करने वाले हैं बौद्धिक और नैतिक ईमानदारी। कई बार लोग ब्लफ करते हैं या झूठ बोलने लगते हैं, उनसे जो भी पूछा जाता है, ऐसी गलती हमें बिल्कुल भी नहीं करनी है। चाहे आपका जैसे आपको पढ़ते हुए पाँच साल हो गए, आप बिल्कुल कहीं जॉब भी नहीं करते, तो आपको ये चीज़ें छुपानी नहीं है। आप सीधा बोलो कि सर मैं बिल्कुल तैयारी कर रहा हूँ और मुझे मतलब परिवार का सपोर्ट है, ऐसे करके आप आराम से बोल सकते हो। वहाँ पे झूठ नहीं बोलना कि मैं जॉब भी कर रहा हूँ या मेरा ये है, मतलब कुछ भी ब्लफ नहीं करना है। या कोई डिबेट वाला क्वेश्चन हो तो उसमें भी आपको झूठ नहीं बोलना है। ये चेक करते हैं आपकी नैतिक ईमानदारी, नैतिक मूल्य बिल्कुल चेक होने वाले हैं यहाँ पे, ठीक है। आपका इमोशनल इंटेलिजेंस वहाँ पे देखा जाएगा कि आप कैसे हो। वहाँ पे भावुक वाला भी नहीं चलेगा, इमोशनल मतलब भावनात्मक जो प्रबंधन कर सकता है चीज़ें, कूटनीति वाला जो व्यक्ति होता है उनको वो लोग ज़्यादा पसंद करते हैं। इसके अलावा लास्ट इसमें पॉइंट है कि <clears throat> उम्मीदवारों से आशा की जाती है कि वे न केवल अपने शैक्षणिक विषयों में ही पारंगत हो पारंगत हो बल्कि मतलब आपके आपने जो भी एजुकेशन प्राप्त की है उसमें भी आपको अच्छा मतलब परफॉर्म करना है। साथ ही साथ मतलब ये भी ध्यान रखना है कि अपने देश में क्या घटनाएं घट रही है या वैश्विक स्तर पर ऐसी कौन सी घटनाएं हो रही है, कौन सी विचारधारा अभी चल रही है, कौन से नए दर्शनों का विकास हो रहा है या इनोवेशन क्या हो रहा है, अभी साइंस टेक में क्या हो रहा है, एग्रीकल्चर में क्या हो रहा है, शिक्षा में क्या हो रहा है। कुल मिला के आपको जागरूक बनना है और इसके लिए आपको डेली न्यूज़पेपर पढ़ना चाहिए। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ डेली न्यूज़पेपर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो बिगनर्स है, मैं तो ये बोलूँगा कि आप एक न्यूज़पेपर पढ़ने की आदत डालो, जैसे द हिंदू या इंडियन एक्सप्रेस में से आपको निश्चित रूप से पढ़ना चाहिए। वहाँ पे ऐसा नॉलेज होता है जो आपकी प्री मेंस और इंटरव्यू सभी में काम आने वाला है। तो मेरे हिसाब से ये वीडियो आपके लिए बहुत अच्छा है और इसको लाइक शेयर जरूर करना, कमेंट करके बताना कि ये वीडियो कैसा लगा। और इसके अलावा आप मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाना, वहाँ पे मैं अच्छे जो अपने नोट्स होते हैं, मॉक टेस्ट की कॉपीज होती है, वो भी शेयर करता हूँ। और बहुत कोई ज़्यादा समस्या है आपकी, कोई क्यूरीज हो तो INSTAGRAM पे मैसेज करना। INSTAGRAM पे ये मैसेज मत करना कि सर बुक रिसोर्सेज ये फलाना ढिकड़ा, ये मत करना। कोई पर्सनल क्यूरी हो जिसमें समस्या वाकई आपको, उसी का मैं जवाब दूंगा, ठीक है। आप जानते हो मुझे भी अब इतना आ, मतलब पढ़ाई करनी है तो इतना टाइम अब बचा नहीं है, दो हज़ार बाईस का टारगेट है। तो मिलते हैं एक और वीडियो में, सबका धन्यवाद।